नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आपके द्वारा पूछे गए प्रश्नों की, जैसे BTC 2015 का अंतिम परिणाम कब तक आएगा, उसके बाद में बीएड अपीयरिंग के अभ्यर्थी क्या इस शिक्षक भर्ती में सम्मिलित हो सकते हैं, उसके बाद में इस लिखित भर्ती परीक्षा का कट ऑफ क्या हो सकता है और क्या होगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं BTC 2015 final year fourth semester के परिणाम की। पहले ऐसी उम्मीद थी कि इसका रिजल्ट जो है 30 नवंबर तक आ जाएगा। शासन की तरफ से आश्वासन दिया गया था कि BTC 2015 का रिजल्ट यूपीटीईटी के रिजल्ट के पहले हर हाल में आ जाएगा, लेकिन मूल्यांकन केंद्रों से जो नंबरों की लिस्ट है, अंकों की लिस्ट है, वो पीएनपी तक नहीं पहुंच पाई है। उसके लिए एक दोबारा लेटर जो पीएनपी के सचिव हैं उन्होंने मूल्यांकन केंद्रों को लिखा है कि आप लोग हर हाल में अभ्यर्थियों के जो मार्क्स हैं, इनकी जो लिस्ट है वो 3 दिसंबर तक पहुंचा दें। ये देखिए, ये लेटर लिखा गया है और इसमें वो बात लिखी है कि 2013, 2014, 2015 के चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा वर्ष 2018 की उत्तर पुस्तिकाओं को 30 नवंबर तक मूल्यांकन कार्य संपादित कर कराने एवं मूल्यांकित उत्तर पुस्तिकाओं की अंकचिटों को वेबसाइट पर अपलोड करने के साथ साथ दो प्रतियों में कार्यालय में उपलब्ध कराने के संबंध में निर्देश दिया गया था, परंतु अद्यतन आप द्वारा अंकचिटों को वेबसाइट पर अपलोड नहीं किया गया है और न ही मूल्यांकित अंकचिटों की हार्ड कॉपी कार्यालय में प्राप्त कराई गई है, जिससे परीक्षा फल तैयार करने का में विलंब हो रहा है। और नीचे लिखा गया है कि उक्त संबंध में आपको पूर्व में अवगत भी कराया गया था कि अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा उत्तर प्रदेश शासन लखनऊ द्वारा संदर्भित परीक्षाओं का परीक्षाफल उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2018 के परीक्षाफल से पूर्व घोषित कराए जाने के निर्देश दिए गए थे। तो नीचे ये लिखा हुआ है कि उत्तर पुस्तिकाओं की अंकचिटों को दो प्रतियों में तैयार कर अधो हस्ताक्षरित कार्यालय में विशेष विभाग द्वारा अनिवार्य रूप से 3 दिसंबर 2018 तक प्रत्येक दशा, दशा में उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें, जिससे इन अभ्यर्थियों का परीक्षाफल ससमय घोषित किया जा सके। तो दोस्तों, ऐसी उम्मीद है कि हर हाल में आज ये लिस्ट पहुंच जाएगी और आप लोगों का रिजल्ट कल यानी कि 4 तारीख को घोषित किया जा सकता है। फिर भी आप लोग बेफिक्र रहिए, आप लोग इस शिक्षक भर्ती में 100% अनिवार्य रूप से सम्मिलित होंगे। इसके बाद में दूसरा प्रश्न है आप लोगों का, क्या बीएड अपीयरिंग अभ्यर्थी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होंगे? तो बीएड अपीयरिंग अभ्यर्थी इस भर्ती में सम्मिलित नहीं हो सकते हैं, क्योंकि इसमें साफ साफ प्रावधान लिखा हुआ है केवल बीएड और टीईटी पास अभ्यर्थी ही इस शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होंगे। हाँ, तो अभी आप लोगों का परिणाम भी नहीं आया है, इसलिए आप लोग इस शिक्षक भर्ती में शामिल नहीं हो सकते हैं। हाँ, बीएड अभ्यर्थी जो पुराने हैं वो इस शिक्षक भर्ती में शामिल हो रहे हैं, उसके लिए शासनादेश में संशोधन भी कर दिया गया है। और एक बात और है कि अभी शिक्षक भर्ती में और भी भर्तियां होंगी। ये जो भर्तियां थीं ये केवल शिक्षा मित्रों के द्वारा जो खाली की गई भर्तियां थीं, रिक्त पद थे, वो भर्तियां हैं। इसके अलावा बहुत से बेसिक शिक्षा में बहुत सारे पद खाली हुए हैं रिटायरमेंट के द्वारा, उनमें भी भर्तियां आगे चल के होंगी, ऐसी भी चर्चा है।
और फिर अगली, अगला आप लोगों का प्रश्न है कि लिखित परीक्षा का कट ऑफ, लिखित परीक्षा का कट आफ सर शासन ने घोषित नहीं किया है। ऐसा इसलिए किया है कि पिछली बार शासन ने घोषित किया था, विद्यार्थी पास नहीं हो पाए थे, पद रिक्त हो गए थे। तो इस बार शासन इस तरीके की कट आफ रखेगा, तय करेगा, जिससे जितने पद हैं उतने अभ्यर्थी कम से कम पास हो सकें। लगभग चार या पाँच हज़ार अभ्यर्थी ज़्यादा होंगे, लगभग जैसे उनहत्तर हज़ार सीटें हैं तो लगभग सत्तर हज़ार या पचहत्तर हज़ार अभ्यर्थी को पास किया जा सकता है। और ये डिपेंड करेगा पेपर के पैटर्न पर और पास होने वाले अभ्यर्थियों पर। इसके बाद में एक प्रश्न और कि क्या सी टी ई टी पास अभ्यर्थी इस शिक्षक भर्ती में शामिल हो सकते हैं? तो जो सी टी ई टी अभ्यर्थी पिछले साल के हैं, बी टी सी अभ्यर्थी या D L Ed, D L Ed अभ्यर्थी जिन्होंने पिछले वर्षों में प्राथमिक स्तर का सी टेट पास किया है, वो बेशक इस शिक्षक भर्ती में शामिल होंगे। लेकिन इस बार की उम्मीद खत्म हो गई है क्योंकि अभी परीक्षा भी सी टेट की नहीं हुई है और आवेदन आ गया है, तो ये अभ्यर्थी तो बाहर हो गए हैं। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट। और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए इस चैनल से जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।